दोस्तो आप लोगों की जानकारी के लिए बता देता हूँ कि सिलपा सेटी के हस्बेंट राजकुंदरा को जमानत तो मिल चुकी है लेकि जमानत के बाद में अब उनकी मुश्किले और भी बढ़ने जा रही हैं दोस्तो जिस तरीका से मुंबई क्राइम ब्रांच ने राजकुंदरा को गरपतार किया था और गरपतार करने के बाद में सबकी नजरे राजकुंदरा पर टिक गई थी क्योंकि राजकुंदरा को आखिर एक बार फिर से सही सवाल जवाब देना ही पड़ेगा आप लोगों को बता देता हूँ कि मुंबई क्राइम ब्रांच ने असलील मुवी बनाने के आरोप में सिल्पा सेटी के हस्बेंट राजकुंदरा को दो महिने के लिए गरपतार कर जेल भेज दिया था लेकिन फाइनली अब राजकुंदरा की बेल मिल चुकी है और बेल मि जो कि गंदी मुवी का धंदा करने के लिए बेवस करते थे और राजकुंदरा पर ये इलजाम सत्य भी हो चुका है दोस्तों आपको बता देता हूँ कि सिल्पा सेटी राजिस्तान रोयल की आईपियल की मालकिन भी है जो कि इस समय अपने पती राजकुंदरा को बचाते ह भी नजर आ रही हैं दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि राजकुंदरा इतने महनती एक्टर नहीं है इतने महनती आत्मी नहीं है लेकिन वो अपनी गंदी बरी लाइप में बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं लेकिन इज़द तो नहीं है इन लोगों क लेकिन फीर भी ये कोशिस कर रहे हैं क्योंकि राजकुंदरा नहीं नहीं लड़कियों को बॉलिवुट के नाम पर एंट्री कराने के नाम पर जो की धन्ता क्या करते थे लेकिन फाइनली उनकी सिकायत बड़े लेविल तक पहुचने के कारण अब इसपर पूरी तरीका से सुनवाई हो चुकी है और राजगुंदरा का अब बचना नामुम्किन नजर आ रहा है वहीं सिलपा सेटी कोसिस कर रहे है कि किसी भी तरीका से इस केस को दवा दिया जाए अब देखना दिल्चस्प होगा कि वागई में अब राजगुंदरा के साथ में क्या हो पता है क्योंकि राजगुंदरा आपनी सी पूरी कोसिस कर रहे हैं और उनकी कोसिस ये कितनी रंग लाती है वो तो समय ही बता पाएगा दोस्तों मैं चाहता हूँ आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सस्क्राइब कीजिए कॉमेंट करके जरूर बताएए थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो लव यू गाइस लव यू अल आप यू